तो हेलो दोस्तों, आज सबके लिए मैं फिर से एक मूवी लेके आया हूँ जिसमें समय चल रहा है 1930 और जगह है नॉर्वे का एक गांव। यहाँ पर हम देखेंगे कि इस मूवी का नाम है kon-tiki और ये एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है। इस जगह पर कुछ बच्चे खेल रहे होते हैं जिन्हें एक बर्फ़ के टुकड़े पर एक सौ दिखाई देती है, जो सभी बच्चे उसे लाने से डर रहे थे, लेकिन वहीं पर खड़ा एक थॉर नाम का लड़का उसे लेने वहां चला जाता है। तभी बर्फ़ का टुकड़ा टूट जाता है और वो जमाने वाले पानी में गिर जाता है, लेकिन समय रहते उसके साथी उसे निकाल लेते हैं और जब उसे घर लाया जाता है तो उसकी बहुत डांट पड़ती है। उसके फादर कहते हैं कि थॉर, तुम मुझसे वादा करो कि तुम कभी इतना रिस्क अपनी ज़िंदगी में नहीं लोगे, लेकिन थॉर के पास कोई जवाब नहीं होता तो वो चुपचाप रहता है। यहाँ हम देखते हैं कि थॉर अब बड़ा हो चुका है और और वो पेशे से एक एकेनोग्राफर है। वो दूर दूर के आइलैंड पर जाकर जहाँ कोई नहीं गया होता है, लोगों को खोज कर और उनसे बातचीत करता है। वो अभी पॉलिनेशिया के एक आइलैंड पर है जहाँ उसकी गर्लफ्रेंड और वो दोनों उन आदि मानवों से बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि तुम कहाँ से आए थे। वहाँ एक वृद्ध व्यक्ति बताता है कि हम सीधे साउथ की तरफ से आए थे और साउथ की तरफ हाथ करके बताता है। तभी वो कहता है कि यहाँ से आना बहुत ही नामुमकिन है क्योंकि उधर तो पूरा ओशियानिक ही ओशियानिक है। ये सुनकर वो वृद्ध व्यक्ति कहता है कि हमें हमारे भगवान kon-tiki लेके आए थे, यानी कि गॉड ऑफ सन। वो उन्हें उनकी मूर्ति भी दिखाते हैं। तभी वो लोग ये चक्कर में पड़ जाते हैं कि यहाँ तो ये सब लोग सोचते हैं कि ये एशिया से आए हैं, लेकिन ये साउथ अफ्रीका से, साउथ अमेरिका से आए होते हैं। ये बात थॉर को लग जाती है और वो इस पर एक किताब लिखता है और वो उस किताब को लेकर एक मैगज़ीन छापने वाले के पास जाता है और उसे छापने को कहता है, लेकिन वो मना कर देता है क्योंकि उन सबको तो और इतिहासकारों को भी यही लगता है कि जो पोलिनेशिया के आइलैंड वासी हैं वो सभी ईस्ट से आए हैं, यानी कि वो सारे के सारे एशिया से आए हैं। लेकिन थॉर कहता है कि नहीं, वो सब के सब साउथ अमेरिका से आए हैं। तभी वो जो प्रोड्यूसर होता है वो कहता है कि तुम इतनी आधुनिक चीज़ों को छोड़कर पुरानी राफ्ट से उस आइलैंड पर जाके दिखाओ तो मैं इस पब्लिकेशन को छाप दूंगा। थॉर को ये बात लग जाती है और वो इस पे जल्दी जल्दी में हाँ कह देता है। तभी वहाँ पर जो मतलब प्रोड्यूसर होता है वो इस बात पर मान जाता है और हम थॉर को देखते हैं कि वो सबसे पहले इस काम के लिए फंडिंग को ढूंढने जाता है, यानी कि उसने अपनी दस साल की मेहनत को बर्बाद नहीं करना है। तो वो एक फंडिंग के लिए काफ़ी लोगों के पास जाता है। यहाँ पर वो उन्हें समझाता है कि जो पॉलिनेशिया के आइलैंड के लोग हैं वो हमारे ही अमेरिका से यानी कि साउथ अमेरिका से हैं, लेकिन मैं वहाँ पर एक राफ्ट से जाने वाला हूँ जो बिल्कुल पुराने तरीके की होगी। लेकिन वो लोग कहते हैं कि हम खुद खुशी के लिए कोई फंडिंग नहीं करते। तभी वो बार में जाता है और कुछ लोगों को अपना डिज़ाइन दिखाता है जो वहाँ के मछुआरे होते हैं।
लेकिन वहाँ पर बैठा एक बंदा उससे मना कर देता है और कहता है कि मैं हालाँकि अटलांटिक महासागर में बत्तीस दिन तक रहा हूँ, पर मुझे नहीं लगता कि तुम इस प्रकार की बोट से कहीं तक जा पाओगे, क्योंकि मैं जिस राफ्ट पे था वो आधुनिक चीज़ों से बनी थी और ये तो कुछ दूरी तक जाकर ही टूट जाएगी। ये सुनकर थॉर बाहर से बाहर चला जाता है और उसे बहुत बुरा लगता है। तभी हम देखते हैं उसके पास एक हैरी नाम का बंदा आता है जो एक इंजीनियर होता है और वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ चलने वाला हूँ। वो कहता है कि मेरी ज़िंदगी में कुछ कोई ख़ास चीज़ें नहीं हो रही होती हैं और मुझे एक रोमांचक जगह की बहुत ज़रूरत है। तभी थॉर कुछ चुप रहकर बाद में कहता है, क्या सच में तुम हमारे साथ जाने वाले हो? तभी वो कहता है, हाँ मैं तुम्हारे साथ जाने वाला हूँ। और यही बात थॉर अपनी वाइफ को, यानी कि जो पहले उसकी गर्लफ्रेंड थी वो अब उसकी वाइफ है, को फ़ोन करके बताता है कि मैं अपने साउथ अफ्रीका के पेरू से जाने वाला हूँ पोलिनेशिया के आइलैंड तक। अब यह बात सुनकर उसकी वाइफ काफ़ी डिसअपॉइंटेड होती है, क्योंकि उसे भी ये चीज़ बिल्कुल ठीक नहीं लग रही होती है। लेकिन थॉर कहता है कि ये हमें करना ही होगा। तभी हम देखते हैं कि वो सब उस बंदरगाह पर जाते हैं। वहाँ हम देखते हैं कि उसी के जैसे तीन लोग और होते हैं और ये सब अब पांच लोग हो चुके होते हैं। जब ये ये काम करने को उतरते हैं तो ये खबर उनके पूरे शहर में फैल जाती है। तभी उन्हें लगता है कि हमें एक अमीर व्यक्ति के पास फंडिंग लेने जाना चाहिए और वो एक अमीर व्यक्ति के पास फंडिंग के लिए जाते हैं, लेकिन वो अमीर व्यक्ति इस फंडिंग के लिए मान जाता है। तभी हम एक और एटेनोग्राफर को देखते हैं जो उनके साथ जाकर वहाँ की डॉक्यूमेंट्री पर कुछ लिखना चाहता है और वो उनके साथ जाना चाहता है। तब थॉर भी मान जाता है और ये अब छः लोग हो चुके हैं और ये सब के सब अपनी राफ्ट का मैप तैयार करते हैं और उसे बनाने में लग जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि वो राफ्ट कुछ ही समय में कुछ महीनों की कड़ी मेहनत के बाद बन के तैयार हो जाती है और तभी फिर से थॉर अपनी वाइफ को कॉल करता है और कहता है कि हम निकलने वाले हैं। वो समझता है कि उसकी वाइफ अब बहुत दुखी हो रही है, तो इसीलिए वो कहता है कि हमें इसके बाद कोई भी स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं है। हम देखते हैं वो लोग जा रहे होते हैं, तभी पूरे शहर के लोग उन्हें अलविदा कहने आए होते हैं, क्योंकि ऐसा काम आज से पहले किसी ने नहीं किया होता है। तभी थॉर मन ही मन काफ़ी खुश होता है, क्योंकि उसे पता होता है कि हमें ये सफ़र काफ़ी मुश्किल में बीतने वाला है, लेकिन तब भी वो अपने चेहरे पर एक मुस्कान को दिखाता है और वो वहाँ से चल पड़ते हैं। तभी वो शाम होने से पहले खाना खाते हैं और सभी के सभी आराम करते हैं। रात में तूफान आ जाता है और इसमें काफ़ी भयंकर तूफान आता है, सबकी हालत ख़राब हो जाती है। थॉर नीचे पानी में गिर जाता है और उसे तैरना भी नहीं आता है। तभी उसके दोस्त उसे रस्सी फेंक कर निकाल लेते हैं। थॉर मरते मरते बचता है, लेकिन वो हार नहीं मानने वाला, क्योंकि ये उसकी पूरे दस साल की मेहनत है। ये हम देखते हैं कि सुबह जब थॉर अपनी राफ्ट की हालत देखता है तो बहुत ही ज़्यादा बेकार हो चुकी होती है। यहाँ पर उनमें से ही एक बंदा लकड़ियों के नीचे कुछ गलती हुई चीज़ों को देखता है, यानी कि लकड़ियों पर पानी लगने से उसकी नीचे की परत गलने लगती है। यहाँ हम देखते हैं कि उनके रेडियो का तार भी उसके पैरेट ने ही काट दिया होता है, क्योंकि वो पैरेट उन्हीं में से किसी एक का था। तभी हम देखते हैं कि अब उनके पास कम्युनिकेशन का कोई साधन नहीं है और वो ऐसी जगह पर फंस जाते हैं जहाँ पर शार्क का राज चलता है, यानी कि समुद्र में ये चीज़ें तो होती हैं और इनके पास एक 1500 साल पहले का नक्शा होता है। हम देखते हैं यहाँ पर काफ़ी विशाल शार्क होती हैं और उनमें से एक बंदा उन शार्क को देखकर डर जाता है और तभी एक शार्क उनकी राफ्ट के नीचे से निकलती है और उनमें से ही एक बंदा उस शार्क पर हमला कर देता है और उससे जुड़ी रस्सी नीचे जाने लगती है और राफ्ट भी पूरी तरह से घूम जाती है। ये देखकर ये लोग डर जाते हैं, लेकिन तभी उस मछली से उनका जो खंजर होता है वो निकल जाता है। तभी वो सब उस बंदे पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होते हैं और वो कहते हैं, तुम हम सबको मरवा के छोड़ोगे। लेकिन वो सभी इससे बहुत बेवकूफ़ी भरा व्यवहार भी कर रहे होते हैं, क्योंकि इससे राफ्ट पर कलह पैदा होगी, जिससे उनमें सब में गुस्सा बढ़ेगा। लेकिन वो शांत हो जाते हैं और कहते हैं, कोई नहीं, आगे से ऐसा मत करना। लेकिन हम थोड़ी देर बाद फिर देखते हैं शार्क वहाँ आ चुकी होती हैं और उन्हीं में से एक का जो तोता होता है वो वहाँ राफ्ट से उतर कर नीचे चले जाता है। कुछ समय बाद जब हम ये देखने वाले होते हैं कि जो थॉर होता है उसे पीछे के सपने आ रहे होते हैं कि उस बंदे ने कहा था जो उसके साथ था कि तुम इस राफ्ट से कुछ समय तक ही जा पाओगे। तभी वो अपना एक फ़ोटो भी खिंचवाते हैं और समय रहते ऊपर आ जाते हैं। हम देखते हैं वो तोता जैसे ही नीचे जाता है शार्क उसे खा लेती है और ये देखकर जिसका ये तोता था उसे बहुत बुरा लगता है और वो बहुत गुस्से में होता है। वो उस शार्क को टेल से पकड़कर राफ्ट पर ले आता है और उसे चाकू मारकर उसे घायल कर देता है और ये उनकी सबसे बड़ी गलती थी। हम देखते हैं जैसे ही उस शार्क का ब्लड नीचे राफ्ट से जा रहा होता है तभी वहाँ और शार्क इकट्ठी होने लगती हैं और वो सभी की सभी इन पर कभी भी हमला कर सकती थी। तभी उनमें से एक बंदा स्टील वायर लेकर आता है और कहता है, हम इससे एक शार्क में फायर करेंगे और उससे उसकी सहायता से बहुत जल्दी आगे तक पहुँच जाएंगे। लेकिन यहाँ पर थॉर उस स्टील वायर को यूज़ करने से मना कर देता है, क्योंकि वो कहता है कि हम मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज नहीं करेंगे। तभी उनमें से एक बंदे का पैर फिसल जाता है और वो नीचे गिर जाता है, लेकिन समय रहते वो लोग उसे ऊपर चढ़ा लेते हैं और वहाँ से शार्क भी चली जाती हैं। तभी उनको अच्छा लगता है और उनकी नाव भी काफ़ी दूर आ चुकी होती है। अब उनकी हालत ख़राब होने लगती है क्योंकि खाना भी ख़त्म होने वाला होता है और वो खाने के लिए भी तरस जाते हैं। पानी भी काफ़ी कम हो चुका होता है। सबको हेलुसिनेशन भी भी होने लगते हैं और वो काफ़ी हद तक रास्ता भी भटक चुके होते हैं। उन्हें पता नहीं होता कि वो किस रास्ते पर हैं, क्योंकि जो उन्हें रास्ता बता रहा था वो खुद अब डिप्रेशन में है और उसे भी नहीं पता कि हम सही रास्ते पर हैं या नहीं। तभी हम देखते हैं कि वो उन सब की हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी है और वो एक दूसरे के सहारे ही जी रहे हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि उन्हें दूर से ही पता चलता है कि वो जिस तारे का इस्तेमाल करके वहाँ पर जा रहे थे वो सही है और उन्हें आइलैंड भी दिख जाता है। तभी ये खबर वो अपनी वाइफ को पहुँचाता है और ये खबर सुनते ही वहाँ के लोग, मतलब जो हमारे यहाँ पर साउथ अमेरिका में लोग इनके जो फैमिली से थे वो अब काफ़ी खुश हैं, क्योंकि उन्हें काफ़ी पैसे और प्रसिद्धि भी मिल गई है और ये सब उनकी मेहनत की वजह से है और थॉर की फैमिली के साथ लोग अच्छा व्यवहार कर रहे हैं। और तभी हम देखते हैं उनमें से एक को पक्षी दिखाई देता है और वो पक्षी देखकर उन्हें पता चलता है कि अब आइलैंड कहीं किनारे ही है, क्योंकि इतनी दूर पक्षी उड़कर नहीं आ सकता। तभी हम देखते हैं आइलैंड उनके पास में ही होता है, लेकिन अभी भी बहुत मुश्किलें होती हैं क्योंकि अभी एक समुद्री लहरी तूफान आने वाला होता है। तभी उनमें से एक बंदा कैलकुलेशन करके बताता है कि हर बारह मतलब लहरों में से एक लहर काफ़ी बड़ी होती है और हम तभी उसी लहर का इस्तेमाल करके किनारे तक जाएंगे और वो अपना लंगर डाल देते हैं, जिससे कि उनकी राफ्ट एक जगह रुक जाती है और दस लहर दसवीं लहर पर उनका वो लंगर टूट जाता है, लेकिन फिर भी वो धारों को चीरते हुए सीधे आइलैंड पर पहुंच जाते हैं। उसमें थॉर होता है वो नीचे गिर जाता है, लेकिन डरने की कोई बात नहीं, उसके पैरों के नीचे अब ज़मीन होती है और वो चलकर आइलैंड पर जाता है। तभी हम देखते हैं कि आइलैंड पर पहुंचकर थॉर को बहुत खुशी होती है और वो वहां पर अपना टेंट लगा लेते हैं और ये बात पूरे शहर में फैल जाती है। तभी उन्हें जो है मतलब रिसीव करने के लिए एक चॉपर को भेज दिया जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि उन लोगों की असली तस्वीर दिखाई जाती है जिन लोगों ने ये काम किया था, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में। और हम देखते हैं कि यह अब बहुत ही ज़्यादा एक सनसनीय बात थी और पूरे शहर में फैल चुकी थी। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए। Thank you so much.